राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे tarot reading. क्या होते हैं tarot cards, किस तरह उन्हें रीड किया जाता है, उनके मीनिंग्स क्या हैं। आज ये पूरी वीडियो आपको रहेगी tarot cards के मीनिंग के बारे में। बहुत सारी मुझे रिक्वेस्ट आई हैं INSTAGRAM पर भी कि मैम प्लीज़ थोड़ा सा टैरो सिखा दीजिए ताकि हम अपनी गाइडेंस जो है टैरो की खुद ले सकें। तो आज इस कोर्स के बाद आप बिल्कुल सक्षम हो जाएंगे अपनी रीडिंग करने में। ये रीडिंग जो है, ये जो टैरो कोर्स है आपका, ये पार्ट्स में रहेगा क्योंकि लंबी वीडियो बनाना थोड़ा सा मुश्किल है और आप लोगों के लिए भी थोड़ा सुनना मुश्किल है। तो इसे हम पार्ट्स में बनाएंगे ताकि आप सारे कार्ड्स जो हैं वो आसानी से सीख सकें और धीरे-धीरे सबकी प्रैक्टिस भी कर सकें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। नमस्कार, मैं हूं Dr. Anjju Waason, एक tarot card reader, numerologist, face reader and life coach. तो बहुत सारी मॉडलिटीज़ के साथ मैं पिछले छः सात सालों से काम कर रही हूँ और tarot reading जो है वो मेरा फोर्टे रहा है। तो चलिए tarot reading के बारे में बातें करते हैं। जो लोग टैरो की थोड़ी सी भी जानकारी रखते हैं उन्हें ये पता होगा कि हम जो मेन टैरो लेते हैं वो कौन से कार्ड्स होते हैं। वो है राइडर वेट। अब आपके दिमाग में आएगा कि हम original Rider Waite tarot card कहाँ से लें, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप अमेज़ॉन पे इजीली उसे ले सकते हैं। अमेज़ॉन पे आप देख लीजिएगा किसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं, वही वाले कार्ड्स जो हैं वो आप ले लीजिएगा। अब ये जब आप ये कार्ड्स ले लेंगे, इसकी क्लिनजिंग कैसे करनी है, किस तरह से करना है, ये मैं वीडियोस बनाती रहूँगी, पर आज मेरा मेन मोटो है कि मैं आपको Tarot कार्ड सिखा कर जाऊँ। अब ये जो आपके पास Tarot कार्ड आएंगे, राइडर वेट Tarot कार्ड, इसमें टोटल होंगे 78 कार्ड्स। 78 कार्ड्स जो होते हैं ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। वन होता है मेजर आर्काना जिसमें 22 कार्ड्स होते हैं, और दूसरा होता है माइनर आर्काना जिसमें हमारे पास 56 कार्ड्स होते हैं। 22 एंड 56 ये टोटल मिलके बनाते हैं 78 कार्ड्स। ये 78 कार्ड्स को हम रीड करके क्लाइंट को बताते हैं कि आपके फ्यूचर में क्या होने वाला है या आपके लिए क्या गाइडेंस है। यहाँ पे मैं एक बात आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि जब भी आप किसी की रीडिंग लेते हैं तब ये मत बोलिए कि आपका ये शो हो रहा है और ये ही होगा। ऐसा नहीं होता है। Tarot कार्ड जस्ट एक गाइडेंस होती है। आपने उन्हें ये बोलना है कि टैरो आपको ये गाइडेंस दे रहे हैं, आप अकॉर्डिंगली प्लान कर लें।
आपने ये नहीं बोलना है कि नहीं नहीं ये बिल्कुल मत करना, ऐसा हो जाएगा ऐसा हो जाएगा। कभी भी आपने क्लाइंट को डराना नहीं है। इस बात का आपने ये ध्यान रखना है अगर आप एक Tarot card रीडर बनने जा रहे हैं। इसके बहुत सारे रूल्स हैं जो मैं आपको बताती रहूँगी। रूल इन द सेंस ये नहीं है कि हमने बहुत कुछ करना है। रूल ये है कि आपके पास जब क्लाइंट आते हैं तब हमने उन्हें किस तरह डील करना है, इस बारे में हम बातें करेंगे। तो चलिए इन इस वीडियो में सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे मेजर आर्काना में, जिसके 22 कार्ड्स होते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर मेजर आर्काना की। सबसे पहले हम मेजर आर्काना में जानेंगे कि इसमें 22 कार्ड्स हैं। उन 22 कार्ड्स में आपको पता है इसमें सबसे इंटरेस्टिंग क्या है, इन 22 कार्ड्स में शुरुआत होती है कार्ड नंबर 0 की। जी हाँ, इसमें 1 से कार्ड स्टार्ट नहीं होते हैं, इसमें 0 से कार्ड स्टार्ट होते हैं। और मेजर आर्काना को पहचाने कैसे, तो चलिए आइए मेरी स्क्रीन पर चलते हैं, कैसे पहचानते हैं। सबसे पहले हम पहले कार्ड को पकड़ेंगे जो है हमारे मेजर आर्काना का फर्स्ट कार्ड। आप मेरी स्क्रीन पर एक कार्ड देख रहे हैं, ये मेजर आर्काना का सबसे पहला कार्ड है। इसके ऊपर यहाँ पर 0 है। मैं पेन कोई अच्छा डार्क ले लेती हूँ ताकि आपको सब कुछ विजिबल हो। ये 0 लिखा है, देखिए ये हमारा फर्स्ट कार्ड है और ये 0 से स्टार्ट होते हैं हमारे मेजर आर्काना के जितने भी कार्ड हैं। और नीचे कार्ड का नाम होगा, ऊपर नंबर होगा, नीचे कार्ड का नाम होगा और यहीं से पहचान होती है कि ये हमारे मेजर आर्काना है। माइनर आर्काना की पहचान कैसे होती है ये मैं आपको तब बताऊंगी जब हम माइनर आर्काना करेंगे। ओके, अब आप इसमें देख रहे हैं कुछ नंबर्स लिखे हैं, कुछ एलिमेंट्स दिख रहे होंगे आपको, एक इंसान दिख रहा होगा और एक के पास डॉग दिख रहा होगा। अब इसमें ये जानिए कि जितने भी ये इसमें नंबर्स होते हैं, कलर्स होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं, ये सारे एक स्टोरी कह रहे होते हैं और इसी स्टोरी को हम देखते हैं, जानते हैं और इसी से प्रेडिक्शंस करते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें कलर्स कैसे देखे जाते हैं। हर कलर का अपना महत्व है। आप देख रहे हैं बहुत ही वाइब्रेंट सा कार्ड है, बहुत ही ब्राइट कार्ड है, सुंदर लग रहा है। येलो इसका कलर है, एनर्जी है, कितना सुंदर है। तो सब मोस्टली Tarot card रीडर्स इसे येस का कार्ड मान लेते हैं कि ये येस का कार्ड है। पर जब मैं इसके डीप में जाना शुरू करूंगी तो आप देखेंगे कि ये प्रॉपरली येस नहीं है। जब मैं आपको इसकी स्टोरी बताऊंगी, स्टोरी नरेट करूंगी कि इसके क्या मीनिंग है, तब आपको भी लगेगा कि नहीं ये येस का तो नहीं है, क्योंकि येलो है तो हम सब बोल देते हैं कि हाँ हाँ ये येस का कार्ड है। ठीक है, चलिए अब इसके सीक्रेट्स जानते हैं। आप इसमें देख रहे हैं कि एक इंसान है, एक मैन है जिसने बहुत ही कलरफुल कपड़े पहने हुए हैं और उसके पास एक डॉग है। उसके हाथ में यहाँ पर एक रोज़ है, यहाँ पर एक पोटली है।
और ये अपना मुंह ऊपर की तरफ उठाए चलता जा रहा है और यहाँ आप देख रहे हैं कि इसका पैर जो है वो क्लिफ के बहुत ही पास आ गया है और ये गिरने वाला है। अब आप देख रहे हैं कि ये इंसान बहुत ही कलरफुल कपड़े पहने हैं, एज भी इसकी कम है, नंबर इसका ज़ीरो है और the fool का कार्ड है। The fool से बहुत से लोग ये सोच लेते हैं कि ये जो इंसान है ये फूल होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इसका नाम सिर्फ the fool है। ज़ीरो से शुरू है, ज़ीरो, ज़ीरो मीन्स शून्य। हमारी ज़िंदगी शुरू होती है शून्य से। शून्य मीन्स बचपन, बच्चा। आपको आप एक चीज़ यहाँ पर बताऊंगी, जब भी आपके पास कोई क्लाइंट आता है, अगर फूल का कार्ड हो तो वो मोस्टली उस इंसान को ही बता रहा होता है जो आपका नेटिव है, जो आपका क्लाइंट है, वो उसी के बारे में बात की जा रही है। इसमें आपका जो क्लाइंट है वो बहुत ही यंग है, चाहे वो आप, आपका थोड़ा सा फोर्टी इयर्स का आ गया, फोर्टी फाइव इयर्स का आ गया और आपने कहा कि अरे निकल तो फूल का कार्ड आया है, अब तो ये यंग तो नहीं है। यंग का मतलब ये है कि इतना मैच्योर नहीं है वो, वो थोड़ा सा इमेच्योर इंसान है, पर उसमें जिंदा दिली है। कपड़े देखिए उसने कैसे पहने हैं, कितने कलरफुल, कितने रंगीले, कितना कुछ उसमें बना हुआ है। तो उसका जो ज़िंदगी है वो बहुत ही ज़्यादा वो अपने बेपरवाही से बिताता है। ऊपर की तरफ देख रहा है, नीचे चल रहा है, उसे ये नहीं पता लग रहा कि मैं थोड़ी ही देर में नीचे गिर सकता हूँ। तो वो इतना बेपरवाह इंसान है, वो इतना इमेच्योर है। हालांकि आप उसके पास देखें, इस स्टिक में एक पोटली बंधी हुई है, हाथ में रोज़ है। इसका मतलब उस इंसान के पास इस पोटली में सारी स्किल्स हैं, उसके पास सारे रिसोर्सेज हैं, सारे रिसोर्सेज हैं, स्किल्स भी है, रिसोर्सेज भी हैं और उमंग भी है, जुनून भी है आगे बढ़ने का। जैसे एक बच्चे को होता है, बच्चे के हाथ में आप पेंसिल पकड़ा लो, वो सारी नोटबुक खराब कर देता है, लिख लिख कर, लिख लिख कर, चाहे उसे लिखना ना आता हो। तो वो उमंग, वो जोश, वो एक्साइटमेंट काम करने की इसमें भी है। पर प्रॉब्लम क्या है कि ये फ्यूचर नहीं देख रहा, ये उस काम के कॉन्सिक्वेंसेस नहीं देख रहा और सीधा आगे ही आगे बढ़ता जा रहा है। ये नहीं देख रहा कि उसमें इसे प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। अब आप देखिए, इसके पास एक डॉग है, डॉग।
जब भी टैरो में डॉग आता है ये आपके किसी ना किसी करीबी रिश्तेदार को दिखाता है, करीबी दोस्त को दिखाता है या कब, कोई भी करीबी इंसान को दिखाता है। जब भी आप डॉग्स देखते हैं, डॉग ने जो कलर है डॉग का, देखिए वाइट कलर है। वाइट कलर बहुत ही प्योर होता है, बहुत प्योर होता है। इसका मतलब इसके पास कुछ ऐसे दोस्त भी हैं जो इसका भला चाहते हैं, दिल से बहुत प्योर हैं और चाहते हैं कि इसका भला हो, ये गलत स्टेप ना उठाए जिससे ये नीचे गिर जाए, जिससे ये नीचे गिर जाए। वो ऐसा कतई नहीं चाहते हैं, बिल्कुल नहीं चाहते। इसीलिए देखिए ये डॉग जो है ये इसको समझा रहा है, ये डॉग जो है ये इसको समझा रहा है। इसी तरह आपका क्लाइंट जो आपके पास आता है वो आपको कहता है कि मैं कोई बिजनेस करना चाहता हूँ या मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ। इसका मतलब उसके पास एक्साइटमेंट फुल है, उसके पास रिसोर्सेज फुल हैं, अपॉर्चुनिटी के पूरे चांसेस हैं उसके, और पूरा पॉजिटिव है वो इंसान, पर वो उसके फ्यूचर को नहीं देख रहा है, वो ये नहीं देख रहा है कि आगे क्या होने वाला है, वो नहीं देख पा रहा है कि आगे क्या होने वाला है। मैं थोड़ा सा इसको इरेज कर देती हूँ ताकि मैं आपको फिर से समझा पाऊँ। वन सेकेंड। तो आप मेरी बात समझ रहे होंगे कि ये इंसान जो है इसमें एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है, इसमें स्किल्स भी हैं, बट प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि ये फ्यूचर के बारे में नहीं सोचता है। तो जब आपके पास क्लाइंट आए और वो पूछे कि क्या मैं बिज़नेस कर लूँ, तो आप उसे कहेंगे कि बिज़नेस तो तुम कर लो, पर क्या तुमने सारी स्किल्स सारी स्किल्स भी तुम्हारे पास हैं, ठीक है, रिसोर्सेज भी तुम्हारे पास हैं, अपॉर्चुनिटी भी तुम्हारे पास है, मुझे दिख रहा है कि तुम अच्छा करोगे, तुम बहुत ही पॉजिटिव हो, पर क्या तुमने इसका रिजल्ट सो, सोचा है? क्या तुमने पूरी रिसर्च कर ली है मार्केट में कि तुम जो बिज़नेस खोलने जा रहे हो वो कितना अच्छा बिज़नेस है? तो इस इंसान को आपने एक गाइडेंस देनी है कि पहले आप जो भी करने जा रहे हैं उसके बारे में सारी बातें समझ लें, जान लें कि वो बिज़नेस जो है वो मार्केट में चलने भी वाला है या नहीं, उसका क्लाइंट कितना है, उसका कस्टमर कितना है, उसमें प्रॉफिट कितना है, उसमें लॉस कितना है, ये सारा जान लो, उसके बाद चलो। और अपने कोई भी नियर एंड डियर की एडवाइस भी लो, उनसे भी बात करो। और अगर वो तुम्हें रोकें, अगर वो तुम्हें ये कहें कि नहीं, this is not the right business, you should not invest on it, तो उनकी बात सुनिए, अदरवाइज क्या होगा, आप खाई में गिरेंगे। तो अब बताइए ये कार्ड येस का है या नो का है?
अब डिसीज़न मैं आप पर छोड़ती हूँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि अगर आपके पास क्लाइंट आता है कि मैं बिज़नेस जो है अपना स्टार्ट कर लूँ तो आप उसे क्या बोलेंगे? हाँ कर लो जाके, यस, या नहीं नहीं बिल्कुल मत करना। ये डिसीज़न मैं अब आप पर छोड़ती हूँ। एज ए स्टूडेंट अब आप बताइएगा कि क्या ये कार्ड येस का है या नो का है। और एज ए एनर्जी एक्सचेंज कहते हैं ना, अगर गुरु है तो गुरु दक्षिणा भी ज़रूरी है। गुरु दक्षिणा के नाम पर वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट कार्ड को बढ़ते हैं। नेक्स्ट कार्ड आगे कौन सा है हमारा? नेक्स्ट कार्ड है हमारे पास द मैजिशियन का। मैंने कहा था कि मेजर आर्काना के कार्ड आप नंबर से पहचानेंगे और नीचे नेम लिखा होगा, तो ये होता है द मैजिशियन का कार्ड। फर्स्ट नंबर कार्ड है, पहला नंबर कार्ड है, इसका मतलब शुरुआत हुई है बिल्कुल। अब आप देख रहे हैं एक पर्सन है जिसने वाइट कलर की ड्रेस पहनी हुई है, रेड कलर का ऊपर श्रग लिया हुआ है, येलो सारी एनर्जी है, ऊपर भी ग्रीनरी है, नीचे भी ग्रीनरी है, यहाँ पर भी ग्रीनरी, यहाँ पर भी ग्रीनरी। आके टेबल पड़ा हुआ है, टेबल पर हमारे सारे माइनर आर्काना के सूट्स पड़े हुए हैं। इन सूट्स को हम आगे पढ़ेंगे। माइनर आर्काना के चार सूट्स होते हैं। ये जो है जिसपे कॉइन बना होता है वो पेंटिकल्स होता है, जिसपे कप बना होता है, ये देखिए ये कप है जिसपे इस तरह से कप बना होता है, sorry for my drawing, cup बना होता है उसे <coughs> वो इस तरह से लगता है। उसके बाद जहाँ पर स्वॉर्ड होती है, एक स्वॉर्ड बनी होगी, वो कार्ड होते हैं स्वॉर्ड के, और कहीं वॉन्ड बनी होगी, इस तरह से वॉन्ड बनी होती है, तो वो होते हैं वॉन्ड्स के कार्ड। ये चार पेंटिकल्स, चार जो होते हैं हमारे सूट्स होते हैं माइनर आर्काना के। इसके पास ये चारों हैं, इसके पास कप भी है, इसके पास पेंटिकल्स भी है, इसके पास स्वॉर्ड भी है और इसके पास वॉन्ड भी है। ऊपर से इसके सर पे इन्फिनिटी का साइन है, इसका मतलब ये इंसान बहुत स्किलफुल है, इसके पास सारे रिसोर्सेज है, इसका दिमाग बहुत तेज़ है, इन्फिनिटी का साइन है, एंजल्स की ब्लेसिंग्स इसके साथ है, दिमाग इसका तेज़ है और उसके साथ साथ इसके पास सारे रिसोर्सेज हैं कि जो ये ज़िंदगी में करना चाहता है ये वो कर सकता है। ये पूरा कैपेबल है हर काम करने के। येलो एनर्जी है, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है, ज़िंदगी में बहुत कुछ आगे जाके कर सकता है। आप ये देखिए, इसमें ऊपर भी ग्रीनरी है, नीचे भी ग्रीनरी है, यानी कि बहुत ज़्यादा सक्सेस, ग्रोथ इसकी लाइफ में लिखी है। वाइट कलर का इसका ड्रेस है, इसका मतलब इंसान जो है वो बहुत ही प्योर है।
रेड कलर इसने पहना हुआ है, नेम फेम भी ये कमाएगा। तो ये जो भी करेगा वो अपने दम पर करेगा। इसके पास सारी स्किल्स हैं, ये बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान है। ये ज़िंदगी में किसी भी काम को हाथ डालेगा तो उसमें से पैसा ये कहीं से भी निकाल लेगा, नेम एंड फेम ये ज़िंदगी में कमा ही लेगा। ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड माना जाता है। इसका नाम भी देखिए, the magician. आपको नाम से ही पता चल रहा है कि बंदा मैजिशियन है। मैजिशियन क्या करते हैं? जादू करते हैं, कहीं से भी फूल निकाल देते हैं, कहीं से भी पैसे निकाल देते हैं, कहीं से भी बर्ड्स निकाल देते हैं। तो ऐसा ही ये इंसान है। इसका नाम है मैजिशियन। तो मैजिशियन जिस तरह से मैजिक कर सकता है, वैसे ही ये जो आपके पास क्लाइंट आया है या जो भी है, ये असल ज़िंदगी में क्या कर सकता है, असल ज़िंदगी में बहुत सारे मैजिक कर सकता है। मतलब कि बहुत ज़्यादा काम करने के लिए कैपेबल है, बहुत ही एफिशिएंट इंसान है, बहुत ही स्किलफुल इंसान है, जो भी ये इंसान आपके पास आया है या जिसकी भी रीडिंग की जा रही है। पहले पढ़ा हमने फूल का कार्ड जिसका नंबर ज़ीरो था। नेक्स्ट पढ़ा हमने मैजिशियन का कार्ड जिसका नंबर वन था। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा, दो कार्ड्स हम अपने कंप्लीट कर चुके हैं, दो कार्ड्स हम अपने कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट कार्ड की तरफ। कार्ड नंबर टू, अगेन देखिए ऊपर नंबर लिखा है, नीचे नाम है। तो कौन सा कार्ड है ये? ये कार्ड है the high priestess का और ये मेजर आर्काना का कार्ड है। आप देख रहे हैं यहाँ एक लेडी बैठी हुई है जिसके आगे क्रॉस है, ऊपर इसके मून आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ आपको अनार दिखाई दे रहे हैं कितने सारे। इसने कुछ टोरा करके यहाँ हाथ में पकड़ा हुआ है और इधर आपको एक वाइट पिलर दिखाई दे रहा है, एक ब्लैक पिलर दिखाई दे रहा है। टू नंबर का कार्ड है तो ये मून का कार्ड है। अकॉर्डिंग टू न्यूमरोलॉजी अगर हम जाएं, सिर पे भी मून धारण करके बैठी हैं ये लेडी, मून नीचे भी मून है। अगर देखा जाए तो मून ही मून, इसका मतलब मून क्या करता है? मून एक वाटर एनर्जी है, फुल ऑफ इमोशंस है, ठीक है। इंट्यूशंस का कार्ड है, इसका मतलब ये लेडी जो है इसके इंट्यूशंस जो हैं वो बहुत अच्छे हैं। अगर ये अपने इंट्यूशन की सुने तो ये बिल्कुल राइट डिसीजन लाइफ में ले सकती है। ये कार्ड जो है ये बड़ा आपको दिख रहा होगा कि ये कैसा कार्ड है। इसमें देखा जाए अनार है, कितना एक वाइट कलर और स्काई ब्लू कलर के कपड़े डाल के लेडी बैठी हुई है, बट यहाँ पर ब्लैक एनर्जी है। तो ये चक्कर क्या है? हाँ जी, ये कार्ड बिल्कुल ऐसा ही है। ये कार्ड एक ऐसा कार्ड है जो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन वाला कार्ड है कि इसे येस कहें या नो कहें, ये ऐसा कार्ड है।
ये एक्चुअली हम मे बी कार्ड में लेते हैं, मे बी कह देते हैं ना कि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, बट बट इसमें बार बार कहूँगी कि इंसान अपनी इंट्यूशंस को सुने, जो उसकी इंट्यूशन कह रही है वो बिल्कुल सही कह रही है। अपने इमोशंस को देखिए, इसने, इसने क्या किया हुआ, इसने मून अपने पैरों के नीचे रखा है। अपने इमोशंस को थोड़ा सा साइड पे करके, बिल्कुल साइड पे करे और फिर सोचे, फिर समझे, उस बात को खुद जाने, क्योंकि ये लेडी बहुत रिलीजियस है, स्पिरिचुअल है, ठीक है, ये भगवान को मानने वाली है, गॉड फियरिंग है। तो ये जो इंसान है, जो भी आपके पास आया है या जिसकी भी रीडिंग चल रही है, जो भी आपका क्लाइंट है, अगर उसका ये कार्ड आता है तो इसका मतलब उसे अपनी इंट्यूशंस को सुनना चाहिए, उसे ये जानना चाहिए कि उसका दिल क्या कह रहा है, उसको क्या इंट्यूशंस आ रही हैं, उसके अकॉर्डिंग डिसीजन ले, ना कि किसी के भी कहने पर विश्वास कर ले, अपने इमोशंस को साइड पे रखे, इमोशंस में ज़्यादा ना घुसे। तो ये हमारा कहता है द हाई प्रीस्टेस का कार्ड। और अगर वो अपने इंट्यूशंस को सुनता है और तब डिसीजन लेता है, तब उसको उसकी लाइफ में जो है वो सक्सेस आ जाएगी, उसकी लाइफ में जो है वो, जिसे कहते हैं व्हाट यू कॉल, उसकी जो लाइफ है वो सॉर्टेड हो जाएगी। उसे अपने आप को सुनना चाहिए, ठीक है। ये है हमारा द high priest, high priestess का कार्ड, जिसके हमने आपको मीनिंग्स बताए हैं कि किस किस चीज़ को देखकर आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो आज हमने जाना तीन कार्ड्स के बारे में, आगे की वीडियोस में हम और कार्ड के बारे में जानेंगे। और आपको अगर इसके बारे में कोई क्वेश्चन है तब आप लिख सकते हैं। अगर आपको कुछ लगता है कि ये कैसे क्या था या कुछ मिस हो गया है, वीडियो को बार-बार देखिए, नोट्स बना लीजिए। और ये एक Crash Course है, तो हो सकता है कि आपको इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, आप कहेंगे कि बहुत कम इन्फॉर्मेशन दी, सिर्फ मीनिंग के बारे में थी, इसको रीड कैसे करते हैं। तो अभी के लिए आप इतना कीजिए, यू आर वेरी बिगिनर, तो अभी के लिए इसे इतना कीजिए। चलती हूँ, जल्दी ही मिलूंगी नई वीडियोज़ में अगले कार्ड्स के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।